नमस्कार दोस्तों, जैसा कि अभी तक हम सब समझ चुके हैं कि कोरोना एक नए तरह का वायरल इन्फेक्शन है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये बैट यानी चमगादड़ से फैला है। तीन महीने बीत जाने के बाद भी पूरी दुनिया के वैज्ञानिक मिलकर अभी तक इसका कोई वैक्सीन नहीं बना पाए हैं, इंक्लूडिंग चाइना, जहां से ये फैलना शुरू हुआ। ऑब्जर्वेशन के बाद जो कंक्लूजन निकाला गया वो ये है कि कोरोना या covid 19 के चार स्टेजेस हैं, जो हम आगे वीडियो में एक एक करके समझेंगे और साथ में ये भी जानेंगे कि हिंदुस्तान किस स्टेज पर पहुंचा है और इसे फैलने से हम कैसे रोक सकते हैं। मगर इन सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि इसका खतरा सबको बराबरी का नहीं है। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो इस बारे में की है जिसका लिंक आई बटन में आ रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी होगा। आइए बात करते हैं कोरोना की स्टेज वन के बारे में। स्टेज वन को समझने के लिए मैंने इसे नाम दिया है माइग्रेशन स्टेज का। नाम से समझा जा सकता है कि ये वो स्टेज है जहां एक फॉरेन कंट्री से आया हुआ हमारा या उनका नागरिक हमारे देश में आता है। जैसा कि सारी दुनिया जानती है कि वायरस का ओरिजिन चाइना से माना जा रहा है, तो समझने के लिए या मान लीजिए कि इस स्टेज की ग्लोबल शुरुआत उन लोगों से हुई होगी जिनका चाइना जाने का इतिहास रहा है, या उन जगहों से हुआ होगा जहां पे चाइना के नागरिकों का आना जाना रहा होगा। इस स्टेज की खासियत यह है कि जितना कम इसका खतरा है उतना ही कम इसके डिटेक्ट होने के चांसेस हैं, क्योंकि बहुत संभावना है कि जो इंसान होस्ट या प्राइमरी इन्फेक्टेड हो वो रिकवर कर जाए अपनी इम्यूनिटी के मजबूत होने की वजह से। पर इसके फैलने का खतरा सबसे ज्यादा इसी स्टेज में है। कोई देश अगर इस स्टेज पे इस वायरस को रोक ले तो वहां नुकसान सबसे कम होगा, जिसके लिए सारी दुनिया देरी कर चुकी है। स्टेज टू या समझने के लिए लोकल ट्रांसमिशन। इसको समझने के लिए मान लीजिए कि कोई इन्फेक्टेड इंसान आपकी लोकेलिटी में रहता है, तो सबसे पहले वो अपने परिवार और परिजनों को इन्फेक्ट करेगा या उन लोगों को जिनसे उनका रोज का मिलना जुलना होता है, जैसे कि उसके दोस्त, ऑफिस के कलीग्स और नजदीकी लोगों को। इस स्टेज में फैलने का खतरा बहुत ज्यादा हो जाता है, क्योंकि ये एक छोटी लोकेलिटी को इन्फेक्ट करने के लिए अब मल्टीप्लिकेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। इस स्टेज पे अगर लोग सूझबूझ से काम ले और रोकथाम के सभी प्रिकॉशंस लें, जैसे कि इन्फेक्टेड लोगों को क्वारंटाइन करना और सोशल डिस्टेंसिंग रखें, तो खतरा कम किया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए हिंदुस्तान अभी स्टेज टू पर है, जो एक बड़ी उम्मीद की तरफ इशारा कर रहा है। बहुत जरूरी है ये समझना कि स्टेज टू या लोकल ट्रांसमिशन में इन्फेक्शन कैसे बढ़ता है। ये सलाइवा ड्रॉपलेट्स या स्नीजिंग, कफिंग जैसी चीजों से फैलता है। अब आपको समझने में आसानी होगी कि क्वारंटाइन या लॉकडाउन के क्या फायदे हैं और ये जरूरी क्यों है।
आइए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं स्टेज थ्री क्या है। स्टेज थ्री या समझने के लिए कम्युनिटी इन्फेक्शन, ये स्टेज तब आती है जब आप स्टेज दो को लाइटली लेते हैं या समय रहते नहीं रोकते। अपने नाम के हिसाब से ही ये एक कम्युनिटी को इन्फेक्ट करता है और कंटामिनेशन के चांसेस बढ़ते जाते हैं। इस स्टेज पे मोड ऑफ कंटामिनेशन का पता लगा पाना मुश्किल हो जाता है। आसपास की चीजें जिन्हें हम छूते हैं, जहां हम खाते हैं या वेज ऑफ ट्रांसपोर्ट और ऐसे हर चीज जो सार्वजनिक है उससे ही वायरस फैलता है, क्योंकि ये एक सतह से दूसरी सतह आपके हाथों और अन्य मूविंग चीजों से फैलता है। इस स्टेज पे आगे डिटेक्शन रेट बढ़ जाता है, पर साथ ही बढ़ता है डेथ रेट, और ये आपके चांसेस स्प्रेडिंग के आइसोलेशन में या लॉकडाउन में भी बहुत हाई होता है। इस स्टेज से चाइना ने अपना इन्फेक्शन कंट्रोल कर लिया था और आज की डेट में इटली और ईरान इस स्टेज को पार करके आगे बढ़ने की कगार पे हैं, जो उन्हें स्टेज फोर पे लाकर खड़ा कर देगा। स्टेज फोर या आम शब्दों में इसे लास्ट स्टेज समझ सकते हैं। अभी स्टेज के बारे में ज्यादा नहीं कहा जा सकता है क्योंकि इस वायरस के सभी पहलू और तथ्य साबित नहीं हुए हैं, पर भगवान ना करे कि हमें ये देखना पड़े। इस वायरस की संक्रामक शक्ति इसी से समझी जा सकती है कि ये अपने स्टेजेस के साथ ही पावरफुल होता जाता है। इसको जितना कम पर रोक के खत्म कर दो उतना ज्यादा अच्छा है हमारे लिए और हमारी जनरेशन के लिए। तो आई लिंक की वीडियो में आपको इसके प्रिकॉशन और इस वायरस के बारे में बताया गया है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और जागरूकता फैलाएं।